Everyone, Dishi Law Academy के यूट्यूब चैनल पर एक बार आप लोगों का फिर से स्वागत है। दोस्तों, आज AIBE 10 के question paper को सॉल्व करेंगे। तो दोस्तों, ये इम्पोर्टेंट वीडियो होने वाली है आप लोगों के लिए, तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक ज़रूर देखें। दोस्तों, इस वीडियो को लाइक करें और अधिक से अधिक लोगों तक शेयर करें, जिससे ये इन्फॉर्मेशन अधिक से अधिक लोगों तक पहुंच सके। अगर चैनल पर नए हैं, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे मेरी जो भी लेटेस्ट वीडियो आए उसकी नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों, आज का सेशन हम स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है दोस्तों, सरकारी कर्मचारी उनकी अनसुलझी शिकायतों और श्रम विवादों को यहाँ भेज सकते हैं। चार ऑप्शन है। ए है आंतरिक श्रम विभाग, बी है श्रम संबंध ब्यूरो और सी ऑप्शन है सार्वजनिक क्षेत्र श्रम प्रबंधन परिषद और डी ऑप्शन है श्रम विभाग। तो इनमें से कोई एक ऑप्शन हमारा सही है दोस्तों। सही ऑप्शन आप लोग सेलेक्ट करें। सही ऑप्शन हमारा क्या होगा? बी ऑप्शन हमारा सही होगा दोस्तों, श्रम संबंध ब्यूरो। ठीक है दोस्तों, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। मध्यस्थता पर यूरोपीय संघ के निर्देशक का उद्देश्य है। चार ऑप्शन है दोस्तों। ये है सदस्य राज्यों में अदालतों में मामलों के संचित कार्य को कम करना। बी ऑप्शन है सभी विवाद समाधान के तरीकों के बीच मामलों को बांटना। सी ऑप्शन है संकट के समय में आर्थिक कारणों से यह सुनिश्चित करना कि मध्यस्थों की एक उचित आय होगी। और डी ऑप्शन है सीमा पार व्यावसायिक विरोधों में वैकल्पिक विवाद समाधान के लिए बेहतर पहुंच सुनिश्चित करना। तो इनमें से कोई एक ऑप्शन हमारा सही है दोस्तों। सही ऑप्शन आप लोग सेलेक्ट करें। सही ऑप्शन हमारा क्या होगा दोस्तों? हमारा डी ऑप्शन सही होगा। ठीक है दोस्तों, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। एक पब्लिक लिमिटेड कंपनी में निगमन प्रमाण पत्र के लिए आवेदन करने वाले न्यूनतम सदस्यों की संख्या है। चार ऑप्शन है। ए है सात, बी है तीन, सी है दो और डी है पचास। तो इनमें से कोई एक ऑप्शन हमारा सही है दोस्तों। सही ऑप्शन आप लोग सेलेक्ट करें। सही ऑप्शन हमारा क्या होगा दोस्तों?
ए ऑप्शन हमारा सही होगा, सात। ठीक है दोस्तों, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। जब एक विधेयक संसद और राष्ट्रपति द्वारा पारित कर दिया जाता है तब उसकी स्थिति क्या होती है? चार ऑप्शन है। ए है विधेयक को मंजूरी दे दी जाती है, बी ऑप्शन है कानून, सी है विधेयक प्रशासन के लिए प्रयोग और डी है सरकारी प्रक्रियाओं में। तो एक ऑप्शन सही है दोस्तों, कोई सही ऑप्शन आप लोग सेलेक्ट करें। सही ऑप्शन हमारा क्या होगा दोस्तों? बी ऑप्शन हमारा सही होगा, कानून बन जाता है। ठीक है दोस्तों, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ए शिमला में रहता है, बी कोलकाता में और सी दिल्ली में। ए, बी और सी बनारस में एक साथ हैं। बी और सी मांग पर दे एक संयुक्त वचन पत्र बनाते हैं तथा ए को देते हैं। ए, बी और सी पर मुकदमा कर सकता है या कर सकती है। चार ऑप्शन हैं। ए ऑप्शन है बनारस में जहां कार्रवाई के कारण पैदा हुए हैं, बी ऑप्शन है कोलकाता में जहां बी रहता है, सी ऑप्शन है दिल्ली में जहां सी रहता है और डी ऑप्शन है उपरोक्त सभी में। तो इनमें से कोई एक ऑप्शन हमारा सही है दोस्तों, सही ऑप्शन सेलेक्ट करें। हमारा सही ऑप्शन क्या होगा? डी ऑप्शन सही होगा दोस्तों, उपरोक्त सभी में। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ दोस्तों, क्वेश्चन सिक्स की तरफ। गिरफ्तारी का वारंट बढ़ाया जा सकता है। एक ऑप्शन है उस स्थान पर जहां अपराधी ने अपराध किया है, बी ऑप्शन है भारत में किसी भी स्थान पर और सी ऑप्शन है आपराधिक प्रक्रिया संहिता के तहत निर्धारित स्थान पर और डी ऑप्शन है उपरोक्त कोई नहीं। तो इनमें से कोई एक ऑप्शन सही है दोस्तों, सही ऑप्शन सेलेक्ट करें। सही ऑप्शन हमारा क्या होगा? बी ऑप्शन हमारा सही होगा। ठीक है दोस्तों, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन सेवन की तरफ। साइबर अपीलेट ट्रिब्यूनल अध्यक्ष की नियुक्त कौन करता है? चार ऑप्शन है। ए है केंद्र सरकार भारत के मुख्य न्यायाधीश के परामर्श से, बी ऑप्शन है राज्य सरकार उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के परामर्श से और सी ऑप्शन है केंद्र सरकार और डी ऑप्शन है केंद्र सरकार परमाणु प्राधिकरण नियंत्रक के परामर्श से। तो कोई एक ऑप्शन सही है दोस्तों, सही ऑप्शन सेलेक्ट करें। हमारा सही ऑप्शन क्या होगा? ए ऑप्शन हमारा सही होगा। ठीक है दोस्तों, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। भारतीय साक्ष्य अधिनियम की धारा 18 के तहत अन्य के खिलाफ निम्न में से कौन से व्यक्ति की स्वीकृत स्वीकार नहीं है? चार ऑप्शन है। ए है अभियोगी में से एक, बी ऑप्शन है प्रतिवादियों में से एक, और सी ऑप्शन है दलों के एजेंट, डी ऑप्शन है तीसरे पक्ष के का कथन। तो कोई एक ऑप्शन सही है, सही ऑप्शन सेलेक्ट करिए दोस्तों। सही ऑप्शन हमारा क्या होगा? हमारा बी ऑप्शन सही होगा। ठीक है दोस्तों, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हिंदू उत्तराधिकार अधिनियम 1956 के तहत निम्न में से कौन सा उत्तराधिकारी प्रथम श्रेणी का उत्तराधिकारी नहीं है? चार ऑप्शन है। ए है पुत्र, बी है विधवा, सी है पिता और डी है माता। तो इनमें से कोई एक ऑप्शन हमारा सही है, सही ऑप्शन सेलेक्ट करें दोस्तों। सही ऑप्शन हमारा क्या होगा? सी ऑप्शन हमारा सही होगा दोस्तों, पिता। ठीक है दोस्तों, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन संख्या 10 की तरफ। जब चोरी या जबरन वसूली हो, या चार ऑप्शन है। ए है लूटपाट है, बी है डकैती है, सी है आपराधिक विश्वास हनन है और डी है चोरी की संपत्ति प्राप्त करना। तो इनमें से कोई एक ऑप्शन सही है दोस्तों, सही ऑप्शन सेलेक्ट करें। सही ऑप्शन हमारा क्या होगा? ए ऑप्शन सही होगा, लूटपाट है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, 11 की तरफ। कारखाना अधिनियम 1948 के अनुसार एक किशोर कौन है? चार ऑप्शन है। ए है जिसने 17 साल पूरा कर लिया है, बी है जिसकी उम्र 18 वर्ष से कम है, और सी है जो 15 साल से अधिक है लेकिन 18 वर्ष से कम है, और डी है उपरोक्त कोई नहीं। तो इनमें से कोई एक ऑप्शन सही है दोस्तों, सही ऑप्शन सेलेक्ट करें। सही ऑप्शन हमारा क्या होगा? सी ऑप्शन हमारा सही होगा। ठीक है दोस्तों, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अनुच्छेद 300 ए के तहत संवैधानिक दायित्व को पूरा करने के लिए भूमि अधिग्रहण अधिनियम डैश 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 के लिए प्रदान किया गया कानून है। चार ऑप्शन है। ए है भूमि का अधिग्रहण और भूमि का कब्जा लेने, बी ऑप्शन मुआवजा का आकलन, सी है मुआवजे का भुगतान के भुगतान, डी है उपरोक्त सभी। तो इनमें से कोई एक ऑप्शन सही है, सही ऑप्शन सेलेक्ट करें दोस्तों। सही ऑप्शन हमारा क्या होगा? डी ऑप्शन हमारा सही होगा, उपरोक्त सभी। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, तेरह की तरफ। शिकायत का अर्थ एक शिकायतकर्ता द्वारा लिखित रूप में लगाए गए उस आरोप से है कि, चार ऑप्शन है, एक अनुचित व्यापार व्यवहार या प्रतिबंधात्मक व्यापार व्यवहार किसी भी व्यापारी या सेवा प्रदाता द्वारा किया गया। बी ऑप्शन है उसके द्वारा खरीदा माल एक खरीदने की सहमत वाला सामान या सेवा एक या अधिक दोषों से ग्रस्त है। सी ऑप्शन है एक व्यापारी या सेवा प्रदाता के रूप में माल या सेवाओं के मूल्य से अधिक मूल्य लगाया गया है। और डी है उपरोक्त सभी। तो इनमें से कोई एक ऑप्शन सही है दोस्तों, सही ऑप्शन सेलेक्ट करें। सही ऑप्शन हमारा क्या होगा? डी ऑप्शन सही होगा, उपरोक्त सभी। ठीक है दोस्तों, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, फोर्टीन की तरफ। कहावत ऑडी आल्ट्रम पार्टिम का अर्थ है। ए है कोई भी अपने ही मामले में न्यायाधीश नहीं हो सकता है। बी है किसी को भी बिना सुनवाई के सजा नहीं दी जा सकती। सी है कर्तव्य अधिकारों की तुलना से में बेहतर है। और डी है उपरोक्त कोई नहीं। तो इनमें से कोई एक ऑप्शन सही है दोस्तों, सही ऑप्शन सेलेक्ट करें। हमारा क्या होगा? बी ऑप्शन, हमारा बी ऑप्शन सही होगा। ठीक है दोस्तों, किसी को भी बिना सुनवाई के सजा नहीं दी जा सकती है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, फिफ्टीन की तरफ। किस मामले में सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि अनाचार अनुशासन के उल्लंघन के विचारों को बढ़ावा देते हैं? चार ऑप्शन है दोस्तों। ए है पीडी गुप्ता बनाम राममूर्ति, बी ऑप्शन है नवरत्न मल चौरसिया बनाम M R Murali, C option है पीजे रत्नम बनाम डी कनकाराम, डी ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो इनमें से कोई एक ऑप्शन सही है दोस्तों, सही ऑप्शन आप लोग सेलेक्ट करें। क्या होगा? हमारा बी ऑप्शन सही होगा। ठीक है दोस्तों, बढ़ते हैं क्वेश्चन सोलह की तरफ। कॉपीराइट एक्ट के तहत कौन सा अर्थ कलात्मक काम में शामिल नहीं है? चार ऑप्शन है, ए है चित्रकारी, बी है वास्तुकला का काम, सी है शिल्प कौशल का कार्य, डी है बढ़ई का काम। तो इनमें से कोई एक ऑप्शन सही है, सही ऑप्शन सेलेक्ट करें दोस्तों। सही ऑप्शन हमारा क्या होगा? डी ऑप्शन सही होगा, बढ़ई का काम। बढ़ते हैं क्वेश्चन सेवनटीन की तरफ। एक सहकारी समिति के मामले में कितनी अधिकतम राशि पर आयकर प्रभार नहीं है? चार ऑप्शन है, ए है पचास हजार, बी है तीस हजार, सी है बीस हजार और डी है शून्य। तो इनमें से कोई एक ऑप्शन सही है, सही ऑप्शन सेलेक्ट करें दोस्तों। सही ऑप्शन हमारा क्या होगा? हमारा डी ऑप्शन सही होगा, शून्य। ठीक है दोस्तों, बढ़ते हैं क्वेश्चन एटीन की तरफ। ए एक जमीन बी को बेचता है, जमीन पर एक अधिकृत अधिकार है जिसका ए को प्रत्यक्ष ज्ञान है पर वह बी से छुपाता है। चार ऑप्शन है, ए है बी को अनुबंध रद्द करने का अधिकार है, बी है ऑप्शन है बी को अनुबंध रद्द करने का अधिकार नहीं है, सी ऑप्शन है ए को अनुबंध रद्द करने का अधिकार है और डी है ए कानूनी रूप से उत्तरदायी नहीं है। तो इनमें से कोई एक ऑप्शन सही है, सही ऑप्शन सेलेक्ट करें दोस्तों। सही ऑप्शन हमारा क्या होगा? हमारा ए ऑप्शन सही होगा। ठीक है दोस्तों, बी को अनुबंध रद्द करने का अधिकार है। ठीक है दोस्तों, अट्ठारह का ए ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा। बढ़ते हैं क्वेश्चन नाइनटीन की तरफ। गणतंत्र अधिनियम संख्या 6770 के अनुसार लोकपाल के कार्यालय को इनमें से कौन सा अधिकार प्रदान नहीं किया गया है? चार ऑप्शन है, ए है अभियोक्ता अधिकार, बी है निवारक उपायों को अपनाने, स्थापित करने तथा लागू करने का अधिकार, सी है सार्वजनिक सहायक कार्य और डी है उपरोक्त कोई नहीं। तो इनमें से कोई एक ऑप्शन सही है, सही ऑप्शन सेलेक्ट करें दोस्तों। सही ऑप्शन हमारा क्या होगा? बी ऑप्शन हमारा सही होगा। ठीक है दोस्तों, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, बीस की तरफ। अधिकतर यूरोपीय संघ के सदस्य देशों में निम्न से में से कौन सा एडीआर का सबसे प्रत्यक्ष रूप है? चार ऑप्शन है, ए है मध्यस्थता, बी है पंच फैसला, सी है अभियोग और डी है समझौता। तो इनमें से कोई एक ऑप्शन सही है दोस्तों, सही ऑप्शन सेलेक्ट करें। सही ऑप्शन हमारा क्या होगा?
हमारा बी ऑप्शन सही होगा। ठीक है दोस्तों, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन 21 की तरफ। ए एसोसिएशन के ज्ञापन खंड के अधीन नहीं आता है। ए यहाँ है, चार ऑप्शन है सदस्यता, बी है निर्देशक, सी ऑप्शन है पूंजी और डी है परिस्थिति। तो इनमें से कोई एक ऑप्शन सही है, सही ऑप्शन सेलेक्ट करें दोस्तों। हमारा सही ऑप्शन क्या होगा? बी ऑप्शन हमारा सही होगा। ठीक है दोस्तों, बढ़ते हैं क्वेश्चन 22 की तरफ। मिंटो मार्ले सुधार किस अधिनियम के साथ जुड़ा हुआ है? ए ऑप्शन है भारतीय परिषद अधिनियम 1912, बी ऑप्शन है भारतीय परिषद अधिनियम 1856, सी ऑप्शन है भारतीय परिषद अधिनियम 1908 और डी ऑप्शन है भारतीय परिषद अधिनियम 1909। तो इनमें से कोई एक ऑप्शन सही है, सही ऑप्शन सेलेक्ट करें। सही ऑप्शन हमारा क्या होगा दोस्तों? डी ऑप्शन हमारा सही होगा। ठीक है दोस्तों, बढ़ते हैं क्वेश्चन 23 की तरफ। एक लिखित बयान में प्रतिवादी दावा कर सकता है या कर सकती है। चार ऑप्शन है, ए समाप्त करना, सेट ऑफ, बी है सीधा विरोध, सी है ए और बी दोनों और डी ऑप्शन है उपरोक्त कोई नहीं। तो इनमें से कोई एक ऑप्शन सही है, सही ऑप्शन सेलेक्ट करें दोस्तों। क्या होगा? हमारा सी ऑप्शन सही होगा, ए और बी दोनों। बढ़ते हैं क्वेश्चन 24 की तरफ। निम्न में से कौन सी धारा खोज वारंट के साथ संबंधित है? चार ऑप्शन है, ए है 93, बी है 94, सी है 95 और डी है 96। तो इनमें से कोई एक ऑप्शन सही है, सही ऑप्शन सेलेक्ट करें दोस्तों। सही ऑप्शन हमारा क्या होगा? ए ऑप्शन हमारा सही होगा। ठीक है दोस्तों, बढ़ते हैं क्वेश्चन 25 की तरफ। पर्यावरण पर अग्रणी मामला कौन सा है? ए है एमसी मेहता बनाम भारत संघ, बी है भारत संघ बनाम H S Dhillon, C option है मेनका गांधी बनाम भारत संघ और डी है उपरोक्त कोई नहीं। तो इनमें से कोई एक ऑप्शन हमारा सही है, सही ऑप्शन सेलेक्ट करें दोस्तों। हमारा क्या होगा? ए ऑप्शन हमारा सही होगा, एमसी मेहता बनाम भारत संघ। ठीक है दोस्तों, बढ़ते हैं क्वेश्चन छब्बीस की तरफ।
निम्नलिखित में से कौन सा बयान सही है? चार ऑप्शन है। ए ऑप्शन है अभियुक्त द्वारा पुलिस अधिकारी को दिया गया इकबालिया बयान प्रासंगिक है। बी ऑप्शन है अभियुक्त द्वारा पुलिस हिरासत में एक मजिस्ट्रेट को दिया गया इकबालिया बयान प्रासंगिक नहीं है। सी ऑप्शन है अभियुक्त द्वारा पुलिस हिरासत में दिया गया इकबालिया बयान तथा उस इकबालिया बयान से प्राप्त जानकारी से प्राप्त प्रकटीकरण दोनों इकबालिया बयान तथा प्रकटीकरण प्रासंगिक हैं। डी ऑप्शन है उपरोक्त कोई नहीं। तो इनमें से कोई एक ऑप्शन सही है, सही ऑप्शन सेलेक्ट करें दोस्तों। सही ऑप्शन हमारा क्या होगा? डी ऑप्शन सही होगा, उपरोक्त कोई नहीं। बढ़ते हैं क्वेश्चन 27 की तरफ। सफ़ी ए जार के पूर्व क्रय अधिकार के आधार पर किस मामले की असंवैधानिक घोषित किया गया? चार ऑप्शन है। ए है भाऊराम बनाम वैजनाथ, बी ऑप्शन है गोविंद दयाल बनाम इनायतुल्ला, सी ऑप्शन है भगवान दास बनाम चेतराम और डी ऑप्शन है राम सरन लाल बनाम श्रीमती डोमनी कुयर। तो इनमें से कोई एक ऑप्शन सही है, सही ऑप्शन सेलेक्ट करें दोस्तों। सही ऑप्शन हमारा क्या होगा? ये ऑप्शन हमारा सही होगा। ठीक है दोस्तों, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। इस धारा को दहेज हत्या के मामलों की सुनवाई के लिए अधिनियमित किया गया था। चार ऑप्शन है। ए है आईपीसी की धारा तीन सौ छियासठ ए, बी ऑप्शन है आईपीसी की धारा चार सौ सतहत्तर ए, सी ऑप्शन है आईपीसी की धारा चार सौ अट्ठानवे ए और डी ऑप्शन है आईपीसी की धारा चार सौ नवासी ए। तो इनमें से कोई एक ऑप्शन सही है हमारा, सही ऑप्शन सेलेक्ट करें दोस्तों। सही ऑप्शन हमारा क्या होगा? सी ऑप्शन सही होगा, आईपीसी की धारा चार सौ अट्ठानवे ए। बढ़ते हैं 29 की तरफ। मजदूरी भुगतान अधिनियम 1936 के तहत एक कारखाने में उसके द्वारा नियोजित कौन व्यक्ति भुगतान करने के लिए जिम्मेदार है? चार ऑप्शन है। ये है खाता प्रबंधक, बी ऑप्शन है मानव संसाधन प्रबंधक, सी है फ्लोर प्रबंधक और डी है मालिक। तो इनमें से कोई एक ऑप्शन सही है, सही ऑप्शन सेलेक्ट करें दोस्तों। सही ऑप्शन हमारा क्या होगा? डी ऑप्शन सही होगा, मालिक।
बढ़ते हैं क्वेश्चन तीस की तरफ। निम्नलिखित में से कौन एक उपभोक्ता विवाद निवारण एजेंसी के रूप में जाना जाता है? चार ऑप्शन है। ए है जिला फोरम, बी है राज्य आयोग, सी है राष्ट्रीय आयोग और डी है उपरोक्त सभी। तो इनमें से कोई एक ऑप्शन सही है। सही ऑप्शन सेलेक्ट करें दोस्तों। सही ऑप्शन हमारा क्या होगा? डी ऑप्शन सही होगा, उपरोक्त सभी। बढ़ते हैं थर्टी वन की तरफ। जनहित याचिका की किस आधार पर आलोचना की जाती है? ए ऑप्शन है निजी हित, बी है राजनीतिक फायदा, सी है मुकदमेबाजी में जबरदस्त वृद्धि और डी है उपरोक्त सभी। तो इनमें से कोई एक ऑप्शन सही है। सही ऑप्शन सेलेक्ट करें दोस्तों। क्या होगा हमारा? डी ऑप्शन सही होगा, उपरोक्त सभी। बढ़ते हैं थर्टी टू की तरफ। विक्रमादित्य बनाम श्रीमती जमीला खातून पेशेवर अनाचार से संबंधित एक महत्वपूर्ण मामला है जिसमें चार ऑप्शन है। ए है अधिवक्ता अग्नि शस्त्र के साथ अदालत में भाग लेता है, बी है जानबूझकर अदालत के समक्ष प्रदर्शित नहीं होता है, सी ऑप्शन है गरीब व्यक्तियों को परेशान करने के इरादे से तथ्यों का दमन करता है और डी है ग्राहक की निरक्षरता का शोषण करके ग्राहक का शोषण करता है। तो इनमें से कोई एक ऑप्शन सही है। सही ऑप्शन सेलेक्ट करें दोस्तों। क्या होगा सही ऑप्शन हमारा? डी ऑप्शन सही होगा। ठीक है दोस्तों, बढ़ते हैं थर्टी थ्री थर्टी थ्री की तरफ। I T A T के आदेश के खिलाफ उच्च न्यायालय में अपील कब तक दायर की जानी चाहिए? तो चार ऑप्शन है दोस्तों, इनमें से कोई एक ऑप्शन सही है। ए ऑप्शन आदेश भेजने के 45 दिनों में, बी है आदेश भेजने के 60 दिनों में, सी ऑप्शन है आदेश भेजने के 90 दिनों में और डी ऑप्शन है आदेश भेजने के 120 दिनों में। तो कोई एक ऑप्शन सही है। सही ऑप्शन सेलेक्ट करें दोस्तों। सही ऑप्शन हमारा क्या होगा? बी ऑप्शन हमारा सही होगा। ठीक है दोस्तों, बढ़ते हैं थर्टी फोर की तरफ। एक अनुबंध वैधानिक रूप से लागू किया जा सकता है। चार ऑप्शन है जहां गैर प्रदर्शन के लिए मुआवजा एक पर्याप्त राहत है, बी ऑप्शन है जहां अपने स्वभाव से अनुबंध निर्धारित करने योग्य हैं, सी ऑप्शन है जहां ऐसी अनवरत कर्तव्य पालन की आवश्यकता हो जिसकी अदालत की निगरानी नहीं कर सकते, डी ऑप्शन है उपरोक्त कोई नहीं। तो इनमें से कोई एक ऑप्शन सही है। सही ऑप्शन सेलेक्ट करें दोस्तों। सही ऑप्शन हमारा क्या होगा?
डी ऑप्शन हमारा सही होगा, उपरोक्त कोई नहीं। बढ़ते हैं थर्टी फाइव की तरफ। भारत सरकार के भारत अधिनियम 1935 में कौन से विषय समवर्ती सूची में शामिल है? चार ऑप्शन है, ए है विवाह, बी है तलाक और मध्यस्थता, सी है आपराधिक कानून और प्रक्रिया, डी है उपरोक्त सभी। तो इनमें से कोई एक ऑप्शन सही है, सही ऑप्शन सेलेक्ट करें दोस्तों। क्या होगा हमारा? डी ऑप्शन सही होगा, उपरोक्त सभी। बढ़ते हैं थर्टी सिक्स की तरफ। ए, बी और सी की साझेदारी फर्म का एक हजार का ऋणी है, बी की मृत्यु हो जाती है, सी जीवित है। ए सी पर उसके व्यक्तिगत रूप से पंद्रह सौ के कर्ज के लिए मुकदमा कर देता है। सी एक हजार रुपये के ऋण को समाप्त करना चाहते हैं। तो बी ऑप्शन है दोस्तों, ए बी पर बीस हजार रुपये के लिए मुकदमा करता है, बी विशिष्ट प्रदर्शन के लिए अनुबंध के उल्लंघन के अनुमान के लिए सेट ऑफ करना चाहता है, सी है दोनों ए और बी, और डी है उपरोक्त कोई नहीं। तो इनमें से कोई एक ऑप्शन सही है दोस्तों, सही ऑप्शन सेलेक्ट करें। हमारा छत्तीस का सही ऑप्शन क्या होगा दोस्तों? हमारा ए ऑप्शन सही होगा। ठीक है दोस्तों, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, थर्टी सेवन की तरफ। कौन सा मामला गिरफ्तारी के मामलों में अग्रणी है? ए ऑप्शन है जोगिंदर कुमार बनाम यूपी राज्य, बी है पश्चिम बंगाल राज्य बनाम डी के वसु, सी ऑप्शन है दोनों ए और बी, डी है उपरोक्त कोई नहीं। तो इनमें से कोई एक ऑप्शन सही है, सही ऑप्शन सेलेक्ट करें दोस्तों। सही ऑप्शन क्या होगा? बी ऑप्शन सही होगा। ठीक है दोस्तों, बढ़ते हैं थर्टी एट की तरफ। किसी मामले में पेश किए जा सकने वाली वाले गवाहों की अधिकतम संख्या क्या है? चार ऑप्शन है, ए है पाँच, बी है दस, सी है पंद्रह, डी है कोई सीमा नहीं। तो इनमें से कोई एक ऑप्शन सही है, सही ऑप्शन सेलेक्ट करें दोस्तों। क्या होगा? डी ऑप्शन सही होगा। किसी मामले में पेश किए जा सकने वाले गवाहों की अधिकतम संख्या जो है उसकी कोई सीमा नहीं होती है। ठीक है दोस्तों, तो डी ऑप्शन सही हो जाएगा।
बढ़ते हैं थर्टी नाइन की तरफ। हिंदू नाबालिग और संरक्षण अधिनियम 1956 के तहत एक गोद लिए गए पुत्र के असली अभिभावक हैं। चार ऑप्शन है, ए है मूल पिता, बी है मूल माँ, मूल पिता के अभाव में, सी है दत्तक पिता, डी है उपरोक्त कोई नहीं। तो इनमें से कोई एक ऑप्शन सही है दोस्तों। सही ऑप्शन सेलेक्ट करें। हमारा सही ऑप्शन क्या होगा दोस्तों? सी ऑप्शन सही होगा, दत्तक पिता। बढ़ते हैं चालीस की तरफ। क्वेश्चन नंबर, नियम है कि दंडात्मक विधियों का निर्माण किया जाना चाहिए। चार ऑप्शन है, ए है उदारतापूर्वक, बी है सख्ती से, सी है सुनहरा नियम, डी है शरारती। तो इसमें से कोई एक ऑप्शन सही है। सही ऑप्शन सेलेक्ट करें दोस्तों, क्या होगा हमारा? बी ऑप्शन सही होगा। ठीक है दोस्तों, बढ़ते हैं फोर्टी वन की तरफ। कारखाना बंद करने के लिए अधिभोक्ता को अधिकारियों को कितने दिन पहले सूचना देनी पड़ती है? चार ऑप्शन है, ए है तीस दिन पहले, बी है साठ दिन पहले, सी है नब्बे दिन पहले और डी है चौदह दिन पहले। तो इनमें से कोई एक ऑप्शन सही है। सही ऑप्शन सेलेक्ट करें दोस्तों, क्या होगा हमारा? बी ऑप्शन सही होगा, साठ दिन। ठीक है दोस्तों, बढ़ते हैं फोर्टी टू की तरफ। जहां किसी माल की खराबी की आरोपित शिकायत को बिना किसी उचित विश्लेषण या किसी परीक्षा के निर्धारित नहीं किया जा सकता है या उक्त माल के नमूनों को प्रयोगशाला के निरीक्षण हेतु प्रयोगशाला को भेजा जाता है, ऐसे मामलों में डैश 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 दिनों के भीतर रिपोर्ट की जाती है। चार ऑप्शन है, ए है तीस दिन, बी है चालीस दिन, सी है पैंतालीस दिन और डी है साठ दिन। तो इनमें से कोई एक ऑप्शन सही है। सही ऑप्शन सेलेक्ट करें दोस्तों, क्या होगा? सी ऑप्शन हमारा सही होगा। ठीक है दोस्तों, बढ़ते हैं फोर्टी थ्री की तरफ। अनुच्छेद थर्टी टू के तहत सुप्रीम कोर्ट कब सहायता प्रदान करने के लिए मना कर सकते हैं? चार ऑप्शन है, ए है देरी, बी है दुर्भावनापूर्ण याचिका, सी है निष्फल याचिका और डी है उपरोक्त सभी। तो इनमें से कोई एक ऑप्शन सही है दोस्तों। सही ऑप्शन सेलेक्ट करें, क्या होगा? डी ऑप्शन हमारा सही होगा, उपरोक्त सभी।
बढ़ते हैं 44 की तरफ। पेटेंट अधिनियम के तहत किस विषय में एक आविष्कार से संतुष्ट होने की आवश्यकता नहीं है? ए है नवीनता, बी है आविष्कारशील कदम, सी है विशिष्टता और डी है उपयोगिता। तो इनमें से कोई एक ऑप्शन सही है दोस्तों। सही ऑप्शन सेलेक्ट करें, क्या होगा हमारा? सी ऑप्शन सही होगा। ठीक है दोस्तों, बढ़ते हैं 45 की तरफ। भारतीय संविदा अधिनियम 1872 के तहत क्षतिपूर्ति को किस धारा में परिभाषित किया गया है? चार ऑप्शन है। ए है 124, बी है 130, सी है 125 और डी है 126 ए। तो इनमें से कोई एक ऑप्शन सही है। सही ऑप्शन सेलेक्ट करें दोस्तों, क्या होगा हमारा? ए ऑप्शन सही होगा, 124। ठीक है दोस्तों, बढ़ते हैं 46 की तरफ। यह केवल आधिकारिक योग्यता द्वारा उत्पन्न एक अधिकार को दर्शाता है जो स्पष्ट रूप से व्यक्तिगत चरित्र से प्रदत्त नहीं है, बल्कि आधिकारिक स्थिति द्वारा नियंत्रित होता है। चार ऑप्शन है। ए है पद, बी है भूतपूर्व कार्यालय और सी है नियुक्ति और डी है अंतकालीन। तो इनमें से कोई एक ऑप्शन सही है दोस्तों। सही ऑप्शन हमारा क्या होगा? बी ऑप्शन सही होगा। ठीक है दोस्तों, बढ़ते हैं 47 की तरफ। अदालत के सामने स्वयं अथवा किसी और के बंदीकरण को चुनौती देने के लिए क्या दाखिल किया जाता है? ए है पीछा का अधिकार, बी है बंदी प्रत्यक्षीकरण, सी है निषेध का अधिकार, डी है उपरोक्त कोई नहीं। तो इनमें से कोई एक ऑप्शन सही है दोस्तों। सही ऑप्शन सेलेक्ट करें, क्या होगा? बी ऑप्शन सही होगा, बंदी प्रत्यक्षीकरण। बढ़ते हैं 48 की तरफ दोस्तों। ओ तैंतीस के तहत एक गरीब को कोई भी मुकदमा दायर करने की अनुमति दी है, बशर्ते वह कुछ शर्तों का पालन करे। निम्न में से कौन सी ऐसी शर्त नहीं है? चार ऑप्शन है दोस्तों। ए है वह पर्याप्त साधनों में संपन्न नहीं है जो उसे ऐसे मुकदमे में अभियोग के लिए निर्धारित शुल्क का भुगतान करने के लिए सक्षम बना सके। बी है वह हजार की संपत्ति का हकदार नहीं है। और सी है उसके पास अपनी आजीविका अर्जित के लिए पर्याप्त साधन नहीं है। और डी है वह या तो खुद या एक अधिकृत एजेंट के माध्यम से एक गरीब के रूप में मुकदमा करने के लिए आवेदन प्रस्तुत कर सकता है। तो इनमें से कोई एक ऑप्शन सही है दोस्तों, सही ऑप्शन सेलेक्ट करें, क्या होगा हमारा? बी ऑप्शन हमारा सही होगा। ठीक है दोस्तों, बढ़ते हैं 49 की तरफ। अपराध दंड सौदा की अवधारणा इनमें से किसके खिलाफ अपराध पर लागू नहीं होती है? चार ऑप्शन है, ए है एक महिला, बी है एक बच्चा, सी है दोनों ए और बी, और डी है उपरोक्त कोई नहीं। तो इनमें से कोई एक ऑप्शन सही है दोस्तों, सही ऑप्शन सेलेक्ट करें, क्या होगा? सी ऑप्शन हमारा सही होगा, ए और बी। ठीक है दोस्तों, बढ़ते हैं 50 की तरफ। Indian computer emergency response team की घटना की प्रक्रिया के लिए राष्ट्रीय एजेंसी के रूप में काम करने के लिए किस धारा के तहत गठित किया गया है? चार ऑप्शन है, ए है इकहत्तर आईटी एक्ट, बी है सत्तर आईटी एक्ट, और सी ऑप्शन है सत्तर ए आईटी एक्ट, और डी है सत्तर बी आईटी एक्ट। तो इनमें से कोई एक ऑप्शन सही है, सही ऑप्शन सेलेक्ट करें, क्या होगा दोस्तों? डी ऑप्शन सही होगा। ठीक है दोस्तों, बढ़ते हैं 51 की तरफ। पर्यावरण संरक्षण अधिनियम 1986 अस्तित्व में आया। चार ऑप्शन है, ए है 18 नवंबर 1986 को, बी है 19 नवंबर 1986 को, सी है 20 नवंबर 1986 को, और डी है 21 नवंबर 1986 को। तो इनमें से कोई एक ऑप्शन सही है, सही ऑप्शन हमारा क्या होगा दोस्तों? बी ऑप्शन सही होगा। ठीक है दोस्तों, बढ़ते हैं 52 की तरफ। भारतीय साक्ष्य अधिनियम की कौन सी धारा रेस गेस्टर गेस्टे के अंग्रेजी सिद्धांत पर आधारित है? चार ऑप्शन है, ए है पाँच, बी है छः, सी है सात और डी है आठ। तो इनमें से कोई एक ऑप्शन सही है, सही ऑप्शन सेलेक्ट करें दोस्तों, क्या होगा? बी ऑप्शन हमारा सही होगा। ठीक है दोस्तों, बढ़ते हैं 53 की तरफ। भारत में लागू पारिवारिक संबंधों से संबंधित कानून है। चार ऑप्शन है, भारत का धर्मनिरपेक्ष कानून, बी है वैधानिक कानून, सी है धार्मिक कानून और डी है दलों के निजी कानून। तो इनमें से कोई एक ऑप्शन सही है, सही ऑप्शन सेलेक्ट करें दोस्तों, क्या होगा? हमारा डी ऑप्शन सही होगा, दलों के निजी कानून। बढ़ते हैं दोस्तों 54 की तरफ। निचली अदालत का गलत आदेश रद्द करने के लिए अदालत द्वारा कौन सा अधिकार जारी किया जाता है? चार ऑप्शन है, ए है परमादेश, बी है पीछा, सी है निषेध और डी है उत्प्रेषण लेख। तो इनमें से कोई एक ऑप्शन सही है, सही ऑप्शन सेलेक्ट करें, क्या होगा दोस्तों? डी ऑप्शन सही होगा। ठीक है दोस्तों, बढ़ते हैं 55 की तरफ। वापसी के मामले में अदाकर्ता को मुआवजा प्रदान करने के लिए आदेशक का दायित्व मुख्य रूप से किसके तहत प्रदान किया जाता है? चार ऑप्शन है, ये है धारा 29 ए, बी है धारा 29, सी है धारा 30 और डी है धारा 31। तो इनमें से कोई एक ऑप्शन सही है दोस्तों, सही ऑप्शन सेलेक्ट करें, क्या होगा? सी ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, बढ़ते हैं 56 की तरफ। मध्यस्थता और समझौता अधिनियम उन्नीस सौ छियानवे की का द्वितीय भाग और औपचारिकता प्रदान करता है। चार ऑप्शन है, ए है समझौते की प्रक्रिया, बी है मध्यस्थता की प्रक्रिया, सी है न्यूयॉर्क और जिनेवा सम्मेलनों के तहत विदेशी पुरस्कार परिवर्तन, डी है उपरोक्त सभी। तो इनमें से कोई एक ऑप्शन सही है, सही ऑप्शन सेलेक्ट करें दोस्तों, क्या होगा? तो हमारा ये ऑप्शन सही होगा। ठीक है दोस्तों, बढ़ते हैं 57 की तरफ। सुप्रीम कोर्ट के कौन से फैसले के तहत संसद के किसी भी सदन को बुलाने, स्थगित करने तथा भंग करने की राष्ट्रपति की कार्रवाई असंवैधानिक हो जाएगी यदि मंत्रिमंडल की सलाह के बिना काम किया गया? चार ऑप्शन है दोस्तों, ए है इंदिरा गांधी बनाम राज नारायण ए I R उन्नीस सौ पचहत्तर एस सी बाईस सौ निन्यानवे, और बी ऑप्शन है आनंदन बनाम मुख्य सचिव ए I R उन्नीस सौ छाछठ एस सी छः सौ सत्तावन। और सी ऑप्शन है राव बनाम Indira Gandhi A I R उन्नीस सौ इकहत्तर एस सी एक हज़ार दो। और डी है उपरोक्त कोई नहीं। तो इनमें से कोई एक ऑप्शन सही है दोस्तों, सही ऑप्शन सेलेक्ट करें, क्या होगा हमारा? सी ऑप्शन सही होगा। ठीक है दोस्तों, बढ़ते हैं 58 की तरफ। एक निर्णय को कार्रवाई के लिए एक अन्य अदालत को हस्तांतरित किया जा सकता है जब ए ऑप्शन है यदि निर्णीत ऋणी अदालत के अधिकार क्षेत्र की स्थानीय सीमाओं के अंतर्गत वास्तव में या स्वेच्छा से या व्यावसायिक तौर पर या व्यक्तिगत लाभ हेतु रहता है। बी ऑप्शन है यदि निर्णीत ऋणी के पास उस न्यायालय की सीमाओं के तहत निर्णय को संतुष्ट करने के लिए पर्याप्त सम्मत संपत्ति है। सी ऑप्शन है यदि निर्णय उस अचल संपत्ति की बिक्री या वितरण को दर्शाता हो जो अदालत के अधिकार क्षेत्र की स्थानीय सीमाओं के बाहर हो। और डी है उपरोक्त सभी। तो इनमें से कोई एक ऑप्शन सही है दोस्तों, सही ऑप्शन सेलेक्ट करें, क्या होगा हमारा? डी ऑप्शन हमारा सही होगा, उपरोक्त सभी। बढ़ते हैं दोस्तों 59 की तरफ। सीआरपीसी की किस धारा के अंतर्गत सहायक लोक अभियोजक नियुक्त किया जाता है? चार ऑप्शन है, ए है तेरह, बी है बीस, सी है चौबीस और डी है पच्चीस। तो इनमें से कोई एक ऑप्शन सही है दोस्तों, सही ऑप्शन हमारा क्या होगा? डी ऑप्शन सही होगा, पच्चीस। बढ़ते हैं सिक्सटी की तरफ दोस्तों। दीवानी मामलों में चरित्र की प्रासंगिकता के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सही नहीं है? तो चार ऑप्शन है, ये है यह बिल्कुल प्रासंगिक नहीं है, बी ऑप्शन है यह प्रासंगिक है जब भरपाई को प्रभावित करता है, सी है जब चरित्र ही एक मुद्दा है, डी है जब यह तत्वों से प्रकट होता है अन्यथा प्रासंगिक। तो इनमें से कोई एक ऑप्शन सही है, सही ऑप्शन सेलेक्ट करें, क्या होगा दोस्तों? हमारा ए ऑप्शन सही होगा। बढ़ते हैं सिक्सटी वन की तरफ। हिंदू दत्तक और रखरखाव अधिनियम 1956 के तहत यदि एक महिला पुरुष को गोद ले तो उम्र का कितना अंतर होना चाहिए? चार ऑप्शन है, ए है इक्कीस वर्ष, बी है पच्चीस वर्ष, सी है अट्ठारह वर्ष और डी है सोलह वर्ष। तो इनमें से कोई एक ऑप्शन सही है, सही ऑप्शन सेलेक्ट करें, क्या होगा दोस्तों? ए ऑप्शन सही होगा, इक्कीस वर्ष।
बढ़ते हैं 62 की तरफ। विभिन्न शब्द को सीआरपीसी के तहत आपराधिक मनोस्थिति को सूचित करते हैं और स्वयं एक कोड में भी परिभाषित है, वो है। चार ऑप्शन है, ए है स्वैच्छिक बेईमानी, धोखाधड़ी और विश्वास का कारण, बी है भ्रष्टता से और केवल चाहते हैं, सी है द्वेष भाव से और दुर्भावनापूर्ण, डी है उतावली और लापरवाही। तो इनमें से कोई एक ऑप्शन सही है। सही ऑप्शन क्या होगा दोस्तों? हमारा ए ऑप्शन सही होगा। ठीक है दोस्तों, बढ़ते हैं 63 की तरफ। विश्राम काल किससे संबंधित है? चार ऑप्शन है, ये है अध्ययन के लिए सवेतन अवकाश, बी है पितृ पितृत्व अवकाश, सी है मातृत्व अवकाश और डी है संगरोध अवकाश। तो इनमें से कोई एक ऑप्शन सही है। सही ऑप्शन सेलेक्ट करें, क्या होगा? तो ये ऑप्शन सही होगा। ठीक है दोस्तों, बढ़ते हैं 64 की तरफ। मोटर वाहन अधिनियम उन्नीस सौ उनतालीस कब लागू हुआ? चार ऑप्शन है, ए है उन्नीस सौ उनतालीस, बी है 1940, सी है 1941 और डी है 1942। तो इनमें से कोई एक ऑप्शन सही है। सही ऑप्शन क्या होगा दोस्तों? बी ऑप्शन हमारा सही होगा। ठीक है दोस्तों, बढ़ते हैं 65 की तरफ। निम्नलिखित में से कौन सा मामला मुकदमा दाखिल करने में जानबूझकर देरी की गई की अवधि के मामले में अग्रणी है, जिसके परिणाम स्वरूप शिकायतकर्ता को भारी नुकसान हुआ? चार ऑप्शन है दोस्तों, ए है प्रोफेसर किशन राज गोस्वामी बनाम विश्वनाम विश्वनाथ डी मुकासीकर और बी ऑप्शन है प्रताप नारायण बनाम वाई पी रहेजा और सी ऑप्शन है बाबूलाल जैन बनाम सुभाष जैन और डी ऑप्शन है जॉन जॉन डिसूजा बनाम एडवर्ड अनी। तो इनमें से कोई एक ऑप्शन सही है। सही ऑप्शन सेलेक्ट करें दोस्तों, क्या होगा? ए ऑप्शन सही होगा। ठीक है दोस्तों, बढ़ते हैं 66 की तरफ। पक्ष जिन्हें अनुबंध के विशेष कार्य को करने के लिए मजबूर नहीं किया जा सकता है, विशेष राहत अधिनियम की किस धारा में प्रदान किए जाते हैं? चार ऑप्शन है, ए है 27, बी है 28, सी है 29 और डी है 30। तो इनमें से कोई एक ऑप्शन सही है। सही ऑप्शन सेलेक्ट करें, क्या होगा दोस्तों?
बी ऑप्शन हमारा सही होगा। ठीक है दोस्तों, बढ़ते हैं 67 की तरफ। जम्मू कश्मीर की विशेष संवैधानिक स्थिति क्या है? चार ऑप्शन है, ए है या भारतीय संविधान से ऊपर है, बी है भारतीय कानून लागू नहीं होते, सी है उसका अपना संविधान है और डी है या भारतीय संघ का अभिन्न हिस्सा नहीं है। तो इनमें से कोई एक ऑप्शन सही है, सही ऑप्शन सेलेक्ट करें, क्या होगा दोस्तों? सी ऑप्शन सही है, उसका अपना संविधान है। लेकिन अब आप लोगों को पता दोस्तों, अब जो 370 है वो हट चुका है, अब उसका अपना अलग से कोई संविधान नहीं है, अब वो उस वहाँ पर भी भारत का संविधान ही लागू होगा। ठीक है दोस्तों, बढ़ते हैं 68 की तरफ। कोई व्यक्ति किसी व्यक्ति का मित्र अभिभावक नहीं बन सकता है यदि ए है वह नाबालिग है, बी है मुकदमे में वह एक विपक्षी दल है, सी है उसने लिखित रूप से सहमति नहीं दी है और डी है उपरोक्त सभी। तो कोई एक ऑप्शन सही है, सही ऑप्शन सेलेक्ट करें, क्या होगा? डी ऑप्शन हो सही होगा, उपरोक्त सभी। बढ़ते हैं 69 की तरफ। हिंदू उत्तराधिकार अधिनियम 1956 की कौन सी धारा में मिताक्षरा कानून शामिल है? चार ऑप्शन है, ए है धारा 8, बी है धारा 7, सी है धारा 9, डी है धारा 6। तो इनमें से कोई एक ऑप्शन सही है, सही ऑप्शन सेलेक्ट करें, क्या होगा दोस्तों? डी ऑप्शन सही होगा। ठीक है, बढ़ते हैं 70 की तरफ। एक अपराध के गठन के प्रमुख तत्व स्पेस है। चार ऑप्शन है, एक इंसान, बी है एक दुष्ट मंशा, सी है दूसरे इंसान या समाज को चोट और डी है उपरोक्त सभी। तो इनमें से कोई एक ऑप्शन सही है, सही ऑप्शन सेलेक्ट करें, क्या होगा दोस्तों? डी ऑप्शन सही होगा, उपरोक्त सभी। बढ़ते हैं 71 की तरफ। डीलर एक व्यक्ति होता है जो शामिल होता है। चार ऑप्शन है, ए है चेसी में जोड़ने के लिए ढांचे के निर्माण में, बी है मोटर वाहनों की मरम्मत में और सी है बंधक पट्टे या मोटर वाहन के किराए या खरीद के व्यापार में और डी है उपरोक्त सभी। तो इनमें से कोई एक ऑप्शन सही है, सही ऑप्शन सेलेक्ट करें, क्या होगा दोस्तों? डी ऑप्शन सही होगा, उपरोक्त सभी। बढ़ते हैं 72 की तरफ। भूमि अधिग्रहण अधिनियम की धारा 25 के तहत अदालत द्वारा प्रदान की गई मुआवजे की राशि। चार ऑप्शन है, ये अनुभाग 2 के तहत कलेक्टर द्वारा सम्मानित राशि से कम नहीं होगी। बी है अनुभाग दो के तहत कलेक्टर द्वारा सम्मानित राशि के बराबर नहीं होगी। सी ऑप्शन अनुभाग दो के तहत कलेक्टर द्वारा सम्मानित राशि से अधिक नहीं होगी। और डी है उपरोक्त सभी। तो इनमें से कोई एक ऑप्शन सही है, सही ऑप्शन सेलेक्ट करें, क्या होगा दोस्तों? ये ऑप्शन सही होगा। ठीक है दोस्तों, बढ़ते हैं सेवेंटी थ्री की तरफ। एक वचन पत्र में निहित एक निश्चित राशि का भुगतान करने का उपक्रम। चार ऑप्शन है, सशर्त है, बी है बिना शर्त है, सी है सशर्त या बिना शर्त परिस्थितियों के आधार पर हो सकता है, और डी है उपरोक्त सभी। तो इनमें से कोई एक ऑप्शन सही है, सही ऑप्शन क्या होगा दोस्तों? बी ऑप्शन सही होगा। ठीक है दोस्तों, बढ़ते हैं सेवेंटी फोर की तरफ। हाल ही में किस मामले में केरल उच्च न्यायालय ने कहा है कि विश्वविद्यालय अनुदान आयोग के मापदंड जो संविधान के अनुच्छेद सोलह एक के उल्लंघन के रूप में आरक्षित श्रेणियों के लिए अंकों में कुछ छूट की अनुमति देते हैं। चार ऑप्शन है दोस्तों, इनमें से कोई एक ऑप्शन सही है, सही ऑप्शन सेलेक्ट करें। ए है नायर सेवा समाज बनाम यूजीसी डब्ल्यू पी सी 2016 डब्ल्यू की संख्या इक्यावन सौ नब्बे। बी ऑप्शन है सीबीएसई बनाम यूजीसी डब्ल्यू पी सी 2016 डब्ल्यू की संख्या इक्यावन सौ नब्बे। सी ऑप्शन है यूजीसी बनाम केरल राज्य डब्ल्यू पी सी 2016 डब्ल्यू की संख्या इक्यावन सौ नब्बे। डी ऑप्शन है यूजीसी बनाम राज्य सचिव डब्ल्यू पी सी 2016 डब्ल्यू की संख्या इक्यावन सौ नब्बे। तो इनमें से कोई एक ऑप्शन सही है दोस्तों, सही ऑप्शन सेलेक्ट करें, क्या होगा? ए ऑप्शन सही होगा। ठीक है दोस्तों, बढ़ते हैं सेवेंटी फाइव की तरफ। इनमें से कौन से निम्नलिखित मामलों में ये कहा गया है कि जब तक अपील का अधिकार स्पष्ट रूप से कानून द्वारा नहीं दिया जाता है यह मौजूद नहीं है? चार ऑप्शन है, एक है M S Ram Narayan private limited बनाम व्यापार निगम लिमिटेड ए आई आर उन्नीस सौ तिरासी एस सी सात सौ छियासी। बी ऑप्शन है राजा हिमांशु धर सिंह बनाम अपर रजिस्ट्रार ए आई आर उन्नीस सौ बासठ A double L four three nine. और सी ऑप्शन है जैर हुसैन खान बनाम खुरदेश जैन 1906 I L R अट्ठाईस ए डबल एल पाँच सौ पैंतालीस। और डी ऑप्शन है श्रीमती गंगाबाई बनाम Vijaya Kumar A I R उन्नीस सौ चौहत्तर एस सी ग्यारह सौ छब्बीस। तो इनमें से कोई एक ऑप्शन सही है, सही ऑप्शन सेलेक्ट करें, क्या होगा दोस्तों? हमारा सी ऑप्शन सही होगा। ठीक है दोस्तों, बढ़ते हैं सेवेंटी सिक्स की तरफ। निम्न में से कौन सी धारा एक विचाराधीन कैदी की अधिकतम हिरासत अवधि से संबंधित है? चार ऑप्शन है दोस्तों, ए है चार सौ छत्तीस, बी है चार सौ छत्तीस ए, सी है चार सौ सैंतीस ए और डी है चार सौ सैंतीस। तो इनमें से कोई एक ऑप्शन सही है, सही ऑप्शन सेलेक्ट करें, क्या होगा दोस्तों हमारा? बी ऑप्शन सही होगा। ठीक है दोस्तों, बढ़ते हैं सेवेंटी सेवन की तरफ। एक अपराधी को हान रहित बनाना और उसे वह चीज प्रदान करना जिसका उसे अभाव है और उन सभी कारकों को निष्क्रिय करना जिनकी वजह से अपराध हुआ या किस रूप में जाना जाता है। चार ऑप्शन है, ये है प्रायश्चित या तपस्या सजा के सिद्धांत, बी है निवारक सिद्धांत या सजा के निवारक सिद्धांत, और सी है सजा के सुधारात्मक या पुनर्वास या संशोधनात्मक सिद्धांत, डी है सजा का दंडात्मक सिद्धांत। तो इनमें से कोई एक ऑप्शन सही है, सही ऑप्शन क्या होगा हमारा दोस्तों? सी ऑप्शन सही होगा। ठीक है दोस्तों, बढ़ते हैं सेवेंटी एट की तरफ। पकला नारायण स्वामी बनाम सम्राट किस पर एक अग्रणी केस है? चार ऑप्शन है, मृतकालिक कथन, बी है इकबालिया बयान, सी है सहयोगी और डी है विशेषज्ञ गवाह। तो इनमें से कोई एक ऑप्शन सही है। सेवेंटी एट का हमारा क्या सही होगा दोस्तों? ए ऑप्शन सही होगा। ठीक है दोस्तों, बढ़ते हैं सेवेंटी नाइन की तरफ। विनिमय का बिल में भागीदार कौन है? ए है आदेशिक और अदाकर्ता, बी है प्राप्तकर्ता, सी है दोनों ए और बी, डी है उपरोक्त कोई नहीं। तो इनमें से कोई एक ऑप्शन सही है, सही ऑप्शन सेलेक्ट करें, क्या होगा दोस्तों? सी ऑप्शन सही होगा, दोनों ए और बी।
बढ़ते हैं 80 की तरफ। आय जो भारत के बाहर उत्पन्न या अर्जित हो रही हैं परंतु सीधे भारत में प्राप्त हो रही हैं, वह निम्न मामलों में कर योग्य है। चार ऑप्शन है। ए है केवल निवासियों के लिए, बी है दोनों आम निवासियों और अनिवासियों के लिए, सी है अनिवासियों के लिए और डी है सभी निर्धारितियों। तो इनमें से कोई एक ऑप्शन सही है। सही ऑप्शन सेलेक्ट करें, क्या होगा दोस्तों? डी ऑप्शन सही होगा। बढ़ते हैं 81 की तरफ। ए एक सर्जन है, ये जानता है कि एक विशेष ऑपरेशन में जेड की मृत्यु होने की संभावना है, जो एक दर्दनाक शिकायत के तहत ग्रस्त है, लेकिन ए जेड की मौत का नहीं अपितु इच्छा इरादा रखते हुए जेड की सहमति से ही उसका ऑपरेशन करता है। ए ने कोई अपराध नहीं किया है, यह निहित है। चार ऑप्शन है। यह भारतीय दंड संहिता की धारा 88, बी ऑप्शन है भारतीय दंड संहिता की धारा 89, सी ऑप्शन है भारतीय दंड संहिता की धारा 90 और डी है भारतीय दंड संहिता की धारा 87। तो इनमें से कोई एक ऑप्शन सही है। सही ऑप्शन सेलेक्ट करें, क्या होगा दोस्तों हमारा? ए ऑप्शन हमारा सही होगा। ठीक है, बढ़ते हैं 82 की तरफ। एक हिंदू की यदि एक से अधिक विधवा हो तो उनको मिल सकता है। चार ऑप्शन है। ये है प्रत्येक को एक हिस्सा, बी है सभी विधवाओं के लिए एक हिस्सा, सी है प्रत्येक को एक हिस्सा या अधिकतम दो हिस्से, या दो से अधिक विधवा हैं, और डी है उपरोक्त कोई नहीं। तो इनमें से कोई एक ऑप्शन सही है। सही ऑप्शन सेलेक्ट करें, क्या होगा दोस्तों? बी ऑप्शन सही होगा। ठीक है दोस्तों, बढ़ते हैं 83 की तरफ। भारतीय साक्ष्य अधिनियम की धारा 112 के तहत बच्चे को जायज माना जाएगा यदि वह शादी के विघटन के डैश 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 के भीतर पैदा हुआ है। चार ऑप्शन है, 180 दिन ए ऑप्शन है, बी ऑप्शन है 270 दिन, सी है 280 दिन और डी है 300 दिन। तो इनमें से कोई एक ऑप्शन सही है। सही ऑप्शन क्या होगा दोस्तों? सी ऑप्शन सही होगा। ठीक है दोस्तों, बढ़ते हैं 84 की तरफ। निम्न वर्गों में से कौन सा बॉन्ड और जमानत बॉन्ड को रद्द करने में अदालत को सक्षम बनाता है? चार ऑप्शन है। ए है 446 ए, बी है 446, सी है 448 और डी है 450। तो कोई एक ऑप्शन सही है। सही ऑप्शन सेलेक्ट करें, क्या होगा?
ए ऑप्शन सही होगा। ठीक है, बढ़ते हैं 85 की तरफ। विचाराधीनता के दौरान एक संदर्भ में संदर्भ किया जा सकता है। चार ऑप्शन है, ए है अधीनस्थ न्यायालय कानून के सवाल पर आगे की राय के मामले के लिए उच्च न्यायालय से सहायता ले सकता है। बी है अधीनस्थ न्यायालय सबूतों के सवाल पर आगे आगे की राय के मामले के लिए उच्च न्यायालय से सहायता ले सकता है। सी है अधीनस्थ न्यायालय तथ्यों के सवाल पर आगे की राय के मामले के लिए उच्च न्यायालय से सहायता ले सकता है। और डी है अधीनस्थ न्यायालय अदालत की प्रक्रिया के सवाल पर आगे की राय के मामले के लिए उच्च न्यायालय से सहायता ले सकता है। तो इनमें से कोई एक ऑप्शन सही है, सही ऑप्शन सेलेक्ट करें, क्या होगा दोस्तों? ए ऑप्शन सही होगा। ठीक है दोस्तों, बढ़ते हैं 86 की तरफ। अनुच्छेद 14 के तहत कानून के समक्ष समानता का अधिकार किस प्रतिबंध के अधीन है? चार ऑप्शन है सार्वजनिक व्यवस्था और नैतिकता, बी ऑप्शन है उचित वर्गीकरण, सी है उचित प्रतिबंध और डी है उचित परिस्थितियां। तो इनमें से कोई एक ऑप्शन सही है, सही ऑप्शन सेलेक्ट करिए, क्या होगा दोस्तों हमारा? बी ऑप्शन हमारा सही होगा। ठीक है दोस्तों, बढ़ते हैं 87 की तरफ। धारा 299 और 300 के बीच का अंतर मेलविल जे द्वारा स्पष्ट किया गया था। चार ऑप्शन है, एक है ए ऑप्शन है रेग बनाम गुरुचंद गोप, बी ऑप्शन है रेग बनाम गोविंदा, सी है रेग बनाम हेवर्ड और डी है गोविंद बनाम रेग। तो इनमें से कोई एक ऑप्शन सही है, सही ऑप्शन सेलेक्ट करें, क्या होगा दोस्तों? बी ऑप्शन हमारा सही होगा। ठीक है दोस्तों, बढ़ते हैं 88 की तरफ। कोई भी व्यक्ति जो अधिवक्ता अधिनियम 36 या 37 के अनुसार बार काउंसिल की अनुशासन समिति द्वारा लिए गए आदेश से असंतुष्ट है वह अपील कर सकता है। चार ऑप्शन है, ए है उच्च न्यायालय, बी है सुप्रीम कोर्ट, सी है राज्य सरकार और डी है केंद्रीय सरकार। तो इनमें से कोई एक ऑप्शन सही है, सही ऑप्शन सेलेक्ट करें, क्या होगा दोस्तों? हमारा बी ऑप्शन सही होगा, सुप्रीम कोर्ट। ठीक है, बढ़ते हैं 89 की तरफ। एक शाश्वत आदेश निर्णायक द्वारा केवल सुनवाई के समय डैश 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 अनुसार प्रदान किया जा सकता है। चार ऑप्शन है, ए पार्टी की मांग, बी ऑप्शन है अदालत के अधिकार, और सी है मुकदमे की योग्यता, और डी है उपरोक्त कोई नहीं। तो इनमें से कोई एक ऑप्शन सही है। सही ऑप्शन क्या होगा दोस्तों हमारा? सी ऑप्शन सही होगा। बढ़ते हैं दोस्तों 90 की तरफ। अस्पृश्यता का उन्मूलन करने के लिए संबंधित प्रावधान किसमें दिए गए हैं? चार ऑप्शन है, ए है अनुच्छेद 23, बी ऑप्शन है अनुच्छेद 24, सी ऑप्शन है अनुच्छेद 17 और डी ऑप्शन है अनुच्छेद 15। तो इनमें से कोई एक ऑप्शन सही है। सही ऑप्शन सेलेक्ट करें। सही ऑप्शन हमारा क्या होगा दोस्तों? सी ऑप्शन हमारा सही होगा, अनुच्छेद 17। ठीक है दोस्तों, बढ़ते हैं 91 की तरफ। धारा 115 के तहत अपने अधिकार क्षेत्र में संशोधन करते हुए एक उच्च न्यायालय निम्नलिखित में से क्या कर सकता है? चार ऑप्शन है। ये है किसी भी न्यायालय अधीनस्थ से लेकर उच्च न्यायालय तक के द्वारा लिए गए निर्णय के किसी भी मुकदमे के रिकॉर्ड को निकलवा सकता है। बी ऑप्शन है किसी भी निर्णय आदेश जिसकी अपील उच्च न्यायालय में निहित है को बदल या रद्द कर सकता है। सी है दोनों ए और बी, डी है उपरोक्त कोई नहीं। तो इनमें से कोई एक ऑप्शन हमारा सही है। सही ऑप्शन सेलेक्ट करें। क्या होगा दोस्तों? ए ऑप्शन हमारा सही होगा। ठीक है दोस्तों, बढ़ते हैं 92 की तरफ। संयुक्त मुकदमे में एक सह आरोपी द्वारा खुद को और दूसरों को प्रभावित करने वाले इकबालिया बयान के मूल्यांकन की सुप्रीम कोर्ट द्वारा किस केस में चर्चा की गई है? चार ऑप्शन है। ये है कश्मीरा सिंह बनाम एमपी राज, बी है उत्तर प्रदेश राज्य बनाम देवमन उपाध्याय, सी ऑप्शन है राम भरोसे बनाम उत्तर प्रदेश राज्य और डी ऑप्शन है रामेश्वर बनाम राजस्थान राज्य। तो इनमें से कोई एक ऑप्शन सही है। सही ऑप्शन सेलेक्ट करें। सही ऑप्शन हमारा क्या होगा दोस्तों? ये ऑप्शन हमारा सही होगा। ठीक है दोस्तों, बढ़ते हैं 93 की तरफ। हामा की धारा 18(2 के तहत भरण पोषण का आवेदन दायर किया जा सकता है। चार ऑप्शन है। ए है वैवाहिक अदालत, बी है जिला अदालत, सी है उच्च न्यायालय और डी है उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इनमें से कोई एक ऑप्शन सही है। सही ऑप्शन सेलेक्ट करें। क्या होगा दोस्तों?
बी ऑप्शन सही होगा। ठीक है दोस्तों, बढ़ते हैं 94 की तरफ। निम्न में से कौन प्रत्यक्ष कर की श्रेणी में है? चार ऑप्शन है, ये है वस्तु एवं सेवा कर, बी ऑप्शन है उत्पाद शुल्क और सीमा शुल्क, सी ऑप्शन है आयकर और उपहार कर, डी है उपरोक्त सभी। तो इनमें से कोई एक ऑप्शन सही है, सही ऑप्शन सेलेक्ट करें, क्या होगा दोस्तों? सी ऑप्शन हमारा सही होगा। ठीक है दोस्तों, बढ़ते हैं 95 की तरफ। संविधान में संशोधन करने के लिए सैद्धांतिक अधिकार संसद और राज्य विधानमंडलों के सदस्यों को किसके द्वारा दिया गया है? चार ऑप्शन है, ए है अनुच्छेद तीन सौ अट्ठावन, बी है अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ, सी है अनुच्छेद तीन सौ अठहत्तर, डी है ऐसा कोई अधिकार नहीं है। तो इनमें से कोई एक ऑप्शन सही है, सही ऑप्शन सेलेक्ट करें, क्या होगा दोस्तों हमारा? बी ऑप्शन सही होगा। ठीक है दोस्तों, बढ़ते हैं 96 की तरफ। धारा 114 के तहत एक व्यक्ति फैसले की समीक्षा के लिए आवेदन कर सकता है जब, ये ऑप्शन है, वह एक निर्णय आदेश से असंतुष्ट हो जिसमें अपील की अनुमति है लेकिन अपील की अनुमति नहीं है। बी ऑप्शन है वह एक निर्णय आदेश से असंतुष्ट हो जिसमें अपील की अनुमति नहीं है। सी ऑप्शन है वह किसी मामूली कारणों के संदर्भ में न्यायालय के एक निर्णय के से असंतुष्ट हो। और डी है उपरोक्त सभी। तो इनमें से कोई एक ऑप्शन सही है दोस्तों, सही ऑप्शन हमारा क्या होगा? डी ऑप्शन सही होगा। ठीक है दोस्तों, बढ़ते हैं 97 की तरफ। निम्नलिखित मामलों में से किसमें भारत के सर्वोच्च न्यायालय ने कहा है कि जमानत नियम है और जेल एक अपवाद है? चार ऑप्शन है, ए है गोविंदर कुमार बनाम यूपी राज्य, बी है मोतीराम बनाम एमपी राज्य, सी है मेनका गांधी बनाम भारत संघ और डी है पश्चिम बंगाल राज्य बनाम डी के वसु। तो इसमें से एक कोई ऑप्शन सही है, सही ऑप्शन हमारा क्या होगा दोस्तों? बी ऑप्शन हमारा सही होगा। ठीक है दोस्तों, बढ़ते हैं 98 की तरफ। क्षमा योग्य अपराध की अवधारणा से संबंधित प्रावधान किस धारा में दिए गए हैं? चार ऑप्शन है, ए है 319, बी है 320, सी है 365 और डी है 321। तो इनमें से कोई एक ऑप्शन सही है, सही ऑप्शन सेलेक्ट करें, क्या होगा दोस्तों?
हमारा बी ऑप्शन सही होगा। ठीक है दोस्तों, बढ़ते हैं 99 की तरफ। सीपीसी की कौन सी धारा के तहत विवाद के निपटारे के लिए अदालत के बाहर विकल्प प्रदान किए जाते हैं? चार ऑप्शन है दोस्तों। ए है अस्सी का एक, बी ऑप्शन एट्टी नाइन टू और सी ऑप्शन है एट्टी नाइन वन और डी ऑप्शन है एट्टी टू। तो इनमें से सही ऑप्शन हमारा क्या होगा दोस्तों? सही ऑप्शन सेलेक्ट करें 99 का, सी ऑप्शन सही होगा। ठीक है दोस्तों, 89 का एक। बढ़ते हैं 100 की तरफ। जहां प्रथम श्रेणी के मजिस्ट्रेट केवल सौ रुपये अथवा कम का दंड देते हैं, ऐसे मामले सॉरी ऐसे मसले में कहाँ अपील की जा सकती है? चार ऑप्शन है। ए है मुख्य न्यायिक मजिस्ट्रेट की अदालत में, बी ऑप्शन है मुख्य मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट की अदालत में, सी ऑप्शन है दोनों ए और बी, और डी है उपरोक्त कोई नहीं। तो इनमें से कोई एक ऑप्शन सही है। सही ऑप्शन सेलेक्ट करें दोस्तों। सही ऑप्शन क्या होगा हमारा? डी ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों आज का सेशन यहीं पर समाप्त करते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी हो आप लोगों को तो इसे लाइक करें और अधिक से अधिक लोगों तक शेयर करें, जिससे ये अधिक से अधिक लोगों तक पहुंच सके। दोस्तों अगर चैनल पर नए हैं, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है आपने, तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे मेरी जो भी लेटेस्ट वीडियो आए उसकी नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुंच सके।